Hello students, welcome to ATP Star, a super learning platform. तो आप सभी लोगों का स्वागत है यहाँ। मैं आपको आज बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पढ़ाने वाली हूँ। तो आप लोगों को मेरा ये टॉपिक कैसा लगा, आप लोग इसको, इसके बारे में आपने क्या जाना, ये सभी चीज़ें आप लोगों को बहुत ही जल्द मिलने वाली है। और आपको बहुत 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 इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये हमारा Giuseppe Mazzini, जिससे हमारा लास्ट टॉपिक कनेक्ट होता है। जहाँ पर हमारा लास्ट टॉपिक ख़त्म हुआ था स्टूडेंट्स, वहीं से हमारा ये टॉपिक शुरू होता है। तो कौन था Giuseppe Mazzini? बहुत ही इंटरेस्टिंग पर्सनालिटी थी, है ना, तभी तो हमारी टेक्स्ट बुक में है ये। कौन था Giuseppe Mazzini? Giuseppe Mazzini एक रिवॉल्यूशनरी था। कौन होता है रिवॉल्यूशनरी? जो आंदोलन करता है, जो लड़ाई करता है। क्यों लड़ाई करता है? क्योंकि उसको रूल्स पसंद नहीं है, क्योंकि उसको कुछ बातें अच्छी नहीं लगती, कुछ पॉलिसीज़ अच्छी नहीं लगती, इसीलिए तो वो रिवॉल्यूशनरी बनता है ना। हमारे इंडिया में भी तो बहुत सारे रिवॉल्यूशनरी थे जिन्होंने आज़ादी की लड़ाई के लिए बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। तो ऐसे ही कहानी हमारे फ्रांस की है। फ्रांस में कौन सा ऐसा रोल था जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और जिससे कि बहुत ही ज़्यादा लोग कंजर्वेटिव जो है फियर डेंजरस एनिमी मानते थे। किसको मानते थे डेंजरस एनिमी? Giuseppe Mazzini को। क्योंकि जहाँ ट्रीटी ऑफ वियना जो है वहाँ पर हम अंत करते हैं 1815 की, जहाँ पर मोस्ट ऑफ द कंजर्वेटिव बैठे हुए थे, जिनके पास पूरा शासन था। कौन थे? ब्रिटेन, प्रूशिया, ऑस्ट्रिया और रशिया। ये चारों मिलके फ्रांस की टेरिटरीज और बाउंड्रीज को और कैप्चर किए हुए हैं। लेकिन उन्होंने सेंसरशिप पे मना किए कि हाँ, उनके खिलाफ कोई भी आर्टिकल छापता है, उनके खिलाफ कोई भी गलत काम करता है तो बहुत पनिश मिलेगा उनको। उस इन सब के बीच में बहुत सारी सीक्रेट सोसाइटी फॉर्म होती है, बहुत से लोग लड़ाई लड़ते हैं लेकिन खुलकर नहीं आते। तो क्या हुआ? खुलकर नहीं आते तो क्या हुआ? सीक्रेट सोसाइटीज़ तो फॉर्म करते हैं। और उन सीक्रेट सोसाइटीज़ में जब बात की जाती है, वो रिवॉल्यूशनरी कौन था जिसने सबसे पहले रिवॉल्यूशनरी के तौर पर सीक्रेट सोसाइटीज़ फॉर्म की थी? तो जी हाँ, यही तो टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं। वो रिवॉल्यूशनरी कौन था? वो रिवॉल्यूशनरी ही तो था Giuseppe Mazzini. और इसका रोल बहुत ही इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, ntse के लिए बहुत ही शानदार टॉपिक है और आप इसको बहुत अच्छे से पढ़ लेना। और बॉर्न इन जिनोआ, जिन ये 1807 में पैदा हुआ था। Then become a member of the secret society. यहाँ पर सीक्रेट सोसाइटी मतलब गुप्त रूप से कंजर्वेटिव को पता नहीं चलना चाहिए। क्यों? क्यों नहीं पता चलना चाहिए? अगर ऐसा हुआ तो इसकी फैमिली समेत ये लोग गए, क्योंकि इन्होंने अगेंस्ट, उस टाइम तो सेंसरशिप था, बैन लगा हुआ था, कोई इनके खिलाफ आवाज़ नहीं उठाएगा, कोई मोनार्क के खिलाफ, कोई शासक के खिलाफ आवाज़ नहीं उठाएगा। यही तो प्रॉब्लम थी ना बेटा, यही तो स्टूडेंट्स प्रॉब्लम है। यहाँ सीक्रेट सोसाइटी जो है इसको बनाने वाला कार्बोनरी के अंदर, कार ऑफ द कार्बोनरी, यही वो शख्स था Giuseppe Mazzini. और क्या किया इसने? To more, more underground society. Underground मतलब चुपचाप, गुप्त रूप से, बिल्कुल छुप छुप के, उसी को अंडरग्राउंड सोसाइटी कहते। क्यों? क्योंकि कंजर्वेटिव का खौफ था। अगर कंजर्वेटिव्स को पता चल गया उस टाइम तो वो पावरफुल थे, अगर उनको पता चलता है तो वो क्या करेंगे, इन सारी सीक्रेट सोसाइटीज़ को उड़ा देंगे। इसीलिए तो इनको नहीं उड़ाना था खुद को, ये चाहते थे हमारी फॉर्मेशन स्ट्रांग बने। अभी स्टार्टिंग में सीक्रेट है, अभी स्टार्टिंग में अंडरग्राउंड है, लेकिन future we will do our best. तो ये अंडरग्राउंड सोसाइटीज़ के साथ आगे बढ़ते हैं। First Young Italy of Marseilles and then Young Europe in Berne. यानी इटली में मर्सेलिस की एक सीक्रेट अंडरग्राउंड सोसाइटी थी। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है स्टूडेंट्स, क्या पूछा जा सकता है कि Giuseppe Mazzini जो है उसने कौन-कौन सी दो secret society, underground secret societies form की थी। तो पहला नाम आपको करना है Young Italy in Marseilles, very important. दूसरी मर्सेलिस की फर्स्ट सीक्रेट सोसाइटी, then उसने young, young Europe in Berne, ये दूसरी इसकी सीक्रेट सोसाइटी है। तो आपको याद करना है whose members were like minded young from man from Poland. Poland, Poland भी तो किसी के अंडर में था, इन्हीं कंजर्वेटिव के अंडर में गया था पोलैंड। पोलैंड का हिस्सा जो है इन्हीं के अंडर में था जिन्होंने नेपोलियन को मारा था 1815 में, और कोड ऑफ कंडक्ट जो था वो जिसने लॉन्च किया था वही नेपोलियन, जी हाँ वही नेपोलियन, उसी को मार के ट्रीटी ऑफ वियना साइन हुई थी। और वो सारे कंजर्वेटिव थे, और वो सारे कंजर्वेटिव जिन्होंने फ्रांस की हर एक बाउंड्री पे कब्जा किया था, तो पोलैंड भी इनका हिस्सा था। तो पोलैंड के लोग जो है गुलाम थे, और हर कोई भी इंसान गुलाम बनना पसंद नहीं करता, ये गुलाम बनना पसंद नहीं करते हैं कंजर्वेटिव के। इसीलिए इन लोगों ने, इन लोगों ने जो कि लाइक माइंडेड थे, सिमिलर माइंड के थे, जिनका माइंड बहुत एक जैसा था, लाइक माइंडेड मतलब सिमिलर माइंड, मेरा भी दिमाग है मैं रिवॉल्यूशन करूं और सामने वाले का भी माइंड काम करता है रिवॉल्यूशन करे, तो एक रिवॉल्यूशनरी दूसरे रिवॉल्यूशनरी से मिलेगा तो क्या होगा, क्या होगा, लाइक माइंडेड होगा। इन्होंने क्या कहा कि हम भी तुम्हारे साथ रिवोल्ट में, हम भी तुम्हारे साथ रिवॉल्यूशन में शामिल होंगे। तो that was the main topic. अब revolutionary age of revolution start होता है यहीं से। Giuseppe Mazzini ये है, इसके साथ वो सारे लोग बैठे हुए हैं। उस दौरान जब कंजर्वेटिव ने मना किया था कि हमारे खिलाफ कुछ कोई सीक्रेट सोसाइटी नहीं बनाएगा, हमारे खिलाफ कोई जर्नलिस्ट आर्टिकल नहीं लिखेगा, हमारे खिलाफ कोई आवाज़ नहीं उठाएगा, उस दौरान भी ये गिज़ेपी अपनी बहादुरी मेंटेन रखता है, बहुत ही बहादुर है और ये सीक्रेट सोसाइटी फॉर्म करता है इन लोगों के साथ मिलकर। इस सर्कल में आप देख सकते हो ये सारे लाइक माइंडेड पीपल है। अब क्या होता है, अब होता है age of revolution. Age of revolution means the age of फाइटिंग मतलब जो लड़ाई का युग है, जब वो फाइट करना स्टार्ट करते हैं। फाइटिंग दो तरीके की होती है, एक्सटर्नल इंटरनल। एक तो आप लड़ाई करो हाथ से, हथियारों से, और एक इंट्रोवर्ट, अंदर ही अंदर, अंडरग्राउंड सोसाइटीज़। तो यही सब चीज़ें थी कि जो रिवॉल्यूशंस हैं were led by liberal nationalist. Revolution करने वाले कौन लोग थे? Liberal nationalist. Liberal nationalist कौन कहते हैं? लिबरल वर्ड से डिराइव हुआ है लिबरल। लिबरल मीन्स आज़ादी, जिसको आज़ादी प्यारी है, जो बिल्कुल फ्री ऑफ नोशन चाहते हैं, वो नहीं चाहते किसी के अंडर में रहना, that people will be called liberal. वही तो आज़ादी चाहेंगे, वही तो रिवॉल्यूशन करेंगे। क्यों? क्योंकि कंजर्वेटिव जो है वो अपनी सत्ता बरकरार रखे हुए हैं। अब आते हैं जी belonging to the educated middle class elite. देखो थर्ड एस्टेट में दो तरीके के लोग बताए थे मैंने, जिनके ऊपर बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी। थर्ड एस्टेट में गरीब लोग भी आते हैं, अमीर लोग भी आते हैं। जैसे आप सोचो थर्ड एस्टेट में मिडिल क्लास फैमिली आती है। मिडिल क्लास में आप सोचो पुअर फार्मर भी होते हैं, लैंड लेस फार्मर भी होते हैं और बहुत अमीर फार्मर्स भी होते हैं। होते ही नहीं होते? हाँ जी होते हैं। मिडिल क्लास में दो तरीके के लोग हैं, upper middle, lower middle. Upper middle में हाई प्रोफाइल वाले, लॉयर, बैंकर, बिजनेसमैन, है ना, ट्रेडर्स, बहुत सारे लोग जो कि पढ़े लिखे हैं, अब लिटरेट पीपल हैं। और दूसरे जो लोअर मिडिल क्लास के लोग हैं वो वही लोग हैं जो कि पीजेंट्स हैं, जो लैंडलेस फार्मर्स हैं, वर्कर्स हैं, आर्टिशियंस हैं, फीमेल्स हैं, जिनकी कंडीशन बहुत रिजिड है। चलो ठीक है, अब जो है धीरे-धीरे एक ऐसा युग आता है, लोग पढ़ लिख के आगे बढ़ते हैं, पढ़ाई करते ही उनका माइंड शार्प हो जाता है और वो चाहते हैं मिडिल क्लास के अलाइट, यानी मिडिल क्लास के जो एजुकेटेड अपर मिडिल क्लास वाले लोग हैं, वो चाहते हैं कि हमें लिबर्टी मिले, हमें आज़ादी मिले। किससे मिले? कंजर्वेटिव से। किससे मिले? कंजर्वेटिव से। तो अपहीवल इन फ्रांस, क्या होता है फ्रांस में? फर्स्ट अपहीवल, अपहीवल मतलब पहली जो लड़ाई होती है, took place in France in July 1830। 1830 के अंदर पहली लड़ाई होती है। बॉनबॉन किंग्स जो हैं, जो राजा हैं, who had been restored power, जिनके हाथ में पूरी पावर है after the Vienna Congress by the conservative, क्योंकि वियना कांग्रेस में कंजर्वेटिव लोगों ने बॉनबॉन डायनेस्टी को रिस्टोर करवा दिया था, दोबारा से ला दिया था, मतलब राजाओं का शासन लागू कर दिया था। Were now overthrown by liberals. Overthrown मतलब लिबरल लोग चाहते हैं इनको फेंक दिया जाए सारे मोनार्क को। रिवॉल्यूशनरीज जितने भी आंदोलनकारी हैं, who installed a constitutional monarchy. देखो अब आपका सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि मोनार्की चाह रहे हैं। मोनार्की भी दो तरीके की होती है, absolute monarchy and constitutional monarchy. First कौन सा होता है? एब्सोल्यूट, दूसरा होती है मोनार्की कॉन्स्टिट्यूशनल।
ये दोनों मोनार्की के फॉर्म में देखो, अभी एब्सोल्यूट मोनार्की है, मोनार्क के पास मतलब राजा के पास एब्सोल्यूट पूरी पावर है, that will be called absolute monarchy. लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की फिर क्या होती है, जब मोनार्क के पास पूरी पावर नहीं होती है, पार्लियामेंट सिस्टम होता है, कॉन्स्टिट्यूशन का फ्रेमवर्क होता है और राजा को कॉन्स्टिट्यूशंस के रूल्स और रेगुलेशंस को फॉलो करना होगा, राजा होगा लेकिन पार्लियामेंट भी साथ-साथ काम करेगी। वही तो, तो ये सब चाह रहे हैं कि पहला फ्रांस में ये विद्रोह करते हैं और कहते हैं कि एब्सोल्यूट यानी पूरी पावर राजा को ना दी जाए, पावर जो है राजा की कम कर दी जाए और कॉन्स्टिट्यूशन का ढांचा बनाया जाए जिसके अंदर हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की जो है उसको लागू किया जाए। तो ये सब क्या लाना चाहते हैं लिबरल्स, रिवॉल्यूशनरीज जो भी आज़ादी की मांग कर रहे हैं वो कह रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की को लाया जाए, एब्सोल्यूट मोनार्की को ख़त्म कर दिया जाए। अब दूसरा अपराइजिंग इन ब्रूजेल्स, ब्रूजेल्स के अंदर क्या होता है जिसकी वजह से इसका नाम अपराइजिंग ऑफ ब्रूजेल्स हुआ। The July revolution, जुलाई में एक ऐसा आंदोलन हुआ, sparked an uprising Brussels which led to Belgium breaking away from the United Kingdom of the Netherland. उसमें एक ऐसी घटना हुई कि जो बेल्जियम है ब्रेकिंग अवे, वो टूट गया United from the United Kingdom, United Kingdom से बेल्जियम को अलग कर दिया गया ऑफ द नीदरलैंड, तो ऑफ द नीदरलैंड से। तो कुछ ऐसी घटनाएँ हुई, ब्रूजल्स का अपराइजिंग हुआ। ब्रूजल्स जो है बेल्जियम का कैपिटल है, ब्रूजल्स का क्या है, बेल्जियम का कैपिटल है। वहाँ पर कुछ ऐसे अनफोल्ड इवेंट होते हैं जिसकी वजह से फ्रांस में कुछ क्रांतियाँ बहुत फेमस हैं। तो ये टॉपिक्स, ये जो पॉइंट्स हैं आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर करने हैं। अब जो है अपराइजिंग इन ग्रीक, ग्रीक लोग भी आगे बढ़ते हैं। ओटोमन एम्पायर है टर्की के अंदर, बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे इंडिपेंडेंस स्पार्कल्ड होते हैं। ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपोल होती है। अब जो है ट्रीट, ग्रीक्स कौन है, ग्रीक्स वो लोग हैं, ग्रीक क्या है, ग्रीक जो हैं वो ओटोमन एम्पायर, ओटोमन एम्पायर एक मुस्लिम एम्पायर है टर्की में, ये एक मुस्लिम एम्पायर है। तो ग्रीस लोगों को इन्होंने अंडर में किया था, ये यहाँ के ओटोमन एम्पायर इसके अंडर में ग्रीस था। अब ग्रीस के इसके अंडर में था तो क्या हुआ स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स ऐसा हुआ कि ग्रीस लोगों की खुद की ट्रेडिशनल वैल्यूज, सब कुछ, पहचान, हर एक चीज़ छीन ली गई थी। तो ग्रीस लोगों ने, ग्रीक लोगों ने एक वॉर लड़ा, वो वॉर था इंडिपेंडेंस का। तो uprising of the Greek, Greek लोग भी पीछे नहीं रहे, उन्होंने अपनी पहचान जो है अपनी गीतों से, संगीतों से, फोकलोर, फोक डांस और पुरानी संस्कृति परंपराओं को मानते हुए आगे बढ़ाया। उन्होंने कहा हम गुलाम नहीं रह सकते, अब हम, हम गुलाम नहीं रहेंगे, हम सबको आज़ादी चाहिए। तो ग्रीक वॉर होता है और 1821 में, लेकिन जो इन लोगों की, ग्रीस, ग्रीस वाले लोगों की जो है वो जीत होती, बहुत ही शानदार जीत होती है और एक टीटी ग्रीस लोगों की खुद की पहचान होती है, एक इंडिपेंडेंस मिल जाता है। और ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपोल एक समझौता होता है जिसके अंदर इनको एक समझौते में जीत होती है और ग्रीस लोग जो है वो अपने जो उनको सफलता पानी थी, गुलामी से आज़ादी चाहिए थी, अपने ट्रेडिशनल वैल्यूज़ को आगे बढ़ाना था, उसी के साथ ये लोग आगे बढ़ते हैं और इस तरीके से ग्रीस लोगों को तो पूरी की पूरी जीत मिलती है और एक ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपोल शानदार जीत के साथ होती है। और इसी के साथ हमारा कुछ ये टॉपिक जो है वो क्लियर होता है। नेक्स्ट टॉपिक हम इसी चैप्टर के साथ रहेंगे। स्टेप बाय स्टेप हमें टॉपिक्स पढ़ने हैं कि कैसे, कौन से मुड़ाव पे कौन से स्टेट ने, कौन से कंट्री ने, कौन से लोगों ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया और आज़ादी के लिए फ्रांस को आज़ाद कैसे कराया, जर्मनी जो कि पैच वर्क में था, इटली जो कि पैचेस में था, कौन-कौन से ऐसे रोल मॉडल्स आए। हर एक देश में एक हीरो होते हैं, हीरो मतलब नेशनलिस्ट जो कि देश के लिए लड़ते हैं। तो ऐसे कौन-कौन से हीरो आए, कौन-कौन से लोगों ने बढ़ चढ़ के भाग लिया और क्या-क्या इवेंट हुए, कौन-कौन से सेक्रीफाइसेस करने हुए, कौन-कौन सी बातें हुई, इन्हीं सब चीज़ों के साथ हम आगे बढ़ेंगे। तब तक आप हमारे साथ जुड़े रहिए और आगे बने रहिए। और से और वीडियोस मैं आपको शेयर करने वाली हूँ और बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट के साथ। तब तक आप मेरा ये सब चैनल जो है बहुत सब्सक्राइब करिए और तब तक ये भी बताइए मुझे कि आपको कौन सा ऐसा टॉपिक है जो कि आपको उसके ऊपर वीडियोस चाहिए, ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस पे बना सकूं। और इसी के साथ आपको ये भी बताना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है कि कौन से टॉपिक्स आप पढ़ना चाहोगे और जिसके साथ हम आपके साथ बने रहें। Thank you.